इस वीडियो में हम देखने वाले हैं क्लास ट्वेल्थ की एक्सरसाइज 7.2 यानी integration का क्वेश्चन नंबर 23। क्वेश्चन नंबर 23 है, हमको integration फाइंड करना है sine inverse x upon under root one minus x square का। तो स्टूडेंट सबसे पहले हमें ये देखना है कि इसमें हमको टी किसको मानना है। तो यदि हम इसमें साइन इनवर्स एक्स को टी मान लेते हैं तो हमको ये पता होना चाहिए कि साइन इनवर्स एक्स का डिफरेंशिएशन क्या होता है, और हमको ऑलरेडी पता है डिफरेंशिएशन में जो कि होता है under root one minus x square. तो सबसे पहले देखिए, let sine inverse x, sine inverse x is equals to t. तो बेसिकली मैंने इसको साइन इनवर्स एक्स को ही टी क्यों माना, क्योंकि मुझे ये पता है कि साइन इनवर्स एक्स का differentiation under root one minus x square होता है। तो देखिए अब इसका हम करते हैं डिफरेंशिएशन, तो हमें पता है कि यहाँ पर डिफरेंशिएशन करना होता है। तो साइन इनवर्स एक्स का डिफरेंशिएशन होता है one upon under root one minus x square dot d x is equals to d t. देखो नीचे वाली क्या वैल्यू हमें मिल चुकी है, तो बस हमारा जो काम है वो हो चुका है। तो सबसे पहले हम क्वेश्चन लिख लेते हैं स्टूडेंट, जो था हमारा sine inverse x upon under root one minus x square dot d x, और ये integration का साइन लगा दिया। अब देखिए आप साइन इनवर्स एक्स को हम ऑलरेडी क्या मान चुके हैं, टी मान चुके हैं। तो साइन इनवर्स एक्स की मैं टी रख दूं, तो मैंने ऊपर रख दिया टी अपॉन। अब आप ध्यान से देखिए, हमको one upon under root one minus x square dot d x, ये जो वैल्यू है, क्या वैल्यू ये हमें ये मिल चुकी है, ऑब्वियसली ये हमें वैल्यू मिल चुकी है। इसकी जगह हम क्या रख सकते हैं, डी टी रख सकते हैं। तो मैंने रख दिया डी टी और integration का साइन लगा दिया। तो टी का यानी टी का integration क्या होता है, हमें पता है एक्स का integration, एक्स का integration क्या होता था, एक्स का होता था एक्स की power n plus one upon n plus one, very simple. तो यहाँ पे है हमारी एक्स की पावर वन, तो यहाँ पे भी क्या है हमारी टी की पावर वन है। तो टी की power one plus one upon one plus one, तो ये हो जाएगा बेसिकली हमारा टी स्क्वायर अपॉन यानी one plus one two power हो गई और वन प्लस वन ये भी हमारा हो गया टू डॉट तो प्लस सी, ठीक है। अब डी टी तो हट जाएगा क्योंकि हम integration कर चुके हैं। तो टी स्क्वायर अपॉन टू आ गया। बेसिकली अब हमें करना क्या है, जिसको स्टूडेंट हम टी मानते हैं उसकी हम वैल्यू रख देते हैं। हमने टी माना था साइन इनवर्स एक्स को, तो हम यहाँ लिख देंगे sine inverse x, sine inverse x, इसका होल स्क्वायर है तो होल स्क्वायर लिख दिया, अपॉन टू, नीचे टू है तो टू लिख दिया, प्लस सी, तो ये हमारा फाइनल आंसर हो जाएगा। तो thank you for watching this video, मिलते हैं अगली वीडियो में। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो और आप चाहते हैं इसी तरीके से मैं वीडियो बनाता हूँ तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। तो, तो मिलते हैं अगले वीडियो में।